EVM मशीन्स ते जित्ती होई सरकारां जे शहीर पगज सिंग शहीर उदम सिंग और 1984 दे एंटी सीग जैनोसाइड तू बाद वी इस मुल्क नू अपना मुल्क समझणा ली कौम नू जे मीडिया दे कुछ विके होई लोग इनू एंटी नैशनल मुवमेंट या सिखा दी मुव मैं एक कोई गाल कांगा गेट वेल सून तूसी बिमार हो यह मुल्क जिनना तो आठा है उनना इस आठा है सानू पौत फकर एकैनिच जै हिंद फेक मीडिया फेक न्यूस नाल असली फार्मर्स दे डिमांड ना बदनाम करो मैं खुद मौके ते गयां मौके ते राजस्तान दे उत्तर प्रदेश दे उत्राखंड दे तमील नाडू दे कैरला दे हरयाना दे पंजाब दे जम्मू दे जित्तों तक लोग आ सकते सान किसान उत्ते हैगे ने आप जाके देखो अफामा ते बलीव ना करो ये जड़े लोग उत्थे जाके एंटी इंडिया अगर नारे लान दे ने ते उत्थे निया टीमा उननों एक मिनट इच अपने मोर्चे तो बार कार दे दिया ने जिड़े नों सो कॉल्ड खालिस्तान दा रांग देना चांदे ने सिखा नों स्पेशली बदनाम करना चांदे ने और फार्मर्स नों हिंडू, सिख, मुसल्मान, जात, पात ते बढ़ना चांदे ने तो उथे जाके देखो, उथे लंगर भी चाल रहे ने, उथे पंचायतां भी चाल रहे ने, उथे लिड़ा हर्याना दा कल्चर है कि सारे लों कठे वैके हुका पिन देने, उन्हान ने भी आपने लाए होए ने, कंदे ने नाज कंदा मिला रहे ने, कैरला तू बच्चे आए ने, farmers आए ने, बच्चे यादा मतलब छोटी उमर दे farmers भी आए ने, यंग farmers आए ने, पढ़े लिखे farmers आए, तो प्लीज तोड़नों किसे दिमांड नहीं पसंद क्योंकि तोड़ना ये सिस्टम है कि तुसी एक चूट नो 5,000 लोग क्योंकि तुसी ट्रेंड हो 500 बारी हर बंदा बार बार एक कोई गल कहनदा है ये तोड़ना बहुत वदिया सिस्टम बाण चुक है कि तोड़ने विच 500 पांच हजार लोग 50,000 लोग पेड ने जेड़े एक साचनों चूटा साबित करन ली एक चूट नो दिन विच अलगदा तरीके नाल सोशल मीडिया थे दस-दस जारवारी कैन गे थे एक पोला हिंदुस्तानी इंडियन मननलाग पेंदा है इंटेलिजन्स दी रिपोर्ट ते आ चुकी है सरकारी रिपोर्ट हुन जड़ा तो सी इल्जाम ला रहे सी सरकार ते तो अड़ी है सरकार आपकी है मैं हिंदी में इसलिए बोलूँगा क्योंकि जो लोग सुनना चाहते हैं हिंदी में सरकार आपकी, इंटेलिजन्स आपकी, होम मनिस्टर आपका, पुलिस आपकी अब तो उनकी भी रिपोर्ट आ चुकी है कि धरने पर बैठे हुए ये सिर्फ किसान है और इन में किसी भी तरह से भारत विरोधी गत्विदिया नहीं हो रही किसी भी तरीके नाल कोई भी एंटी इंडिया उत्थे गल नहीं कर रहा मैं तो उत्थे राजस्तान दे, बिलकूल पता नहीं बचारे कि वे पहुँचे ने, कैसे पहुँचे हैं वहां पर वो लोग वहां पहुँचे हैं और उन लोगोंने पहुच कि इस travelling का साथ दिया। क्योंकि वो किसान है पता नहीं बिचारें यहां तक पहुंचे कैसे हैं उन पे पैसे भी नहीं थे पर कृपा है इस देश पर गुर्णानक पाथशा के चलाए हुए इस बीस रुपे के लंगर की जो लॉकडाउन में नहीं रुका जो सड़कों पर चलता रहा उस पाथशा की वज़ा से वहाँ पर लंगर लगें हैं ऐसा लग रहा है गाउं बस गया पूरा भारत देखने को मिलता है एक ही जगा हिंदू, सिक, मुसल्मान हर जात, हर वर्का किसान छोटा किसान, अमीर किसान, बड़ा किसान ट्रेक्टर की ट्रॉली पे लटक के आने वाला छोटा किसान और फॉर्चूनर गाड़ी में आने वाला बड़ा किसान क्यों किसान फॉर्चूनर नहीं चला सकता किसान बड़िया गाड़ी ना चलाया आपको दर्द होता आपको प्राबलम क्या है आप कहते हो जी वहाँ बड़े किसान नहीं है जी वो फॉर्चूनर्स में आए है वो बड़ी गाड़ीों में आए है देश का किसान अमीर है क्या देश का पुझी पती अमीर होगा क्या जब बोलना बंद करें फ्ली स, ये देश सबका है, कुछ लोगों ने अपने फैदे के लिए 1947 में देश बाटा था, कुछ लोगों ने पंजाब अपने फैदे के लिए बांटा था, आपने भाई को भाई से लडाया है, आपने हिंदू को, सिखों को, मुसल्मानों को आपस में ललाया है ये आपकी नियत है बंद करो ये नाटक किसान समझ चुका है जै भारत, जै किसान, जै जवान धन्यवाद झाल